जेईई मेन में perfect 300 out of 300। DKT engineering पे जानिए कि मृदुल और सिद्धांत ने कैसे हिट किया ये target.
DKT Engineering, a daily knowledge track platform for JEE aspirants.
Hello everyone, my name is Sushil Kumar Suman, I belongs to Ranchi और मैं झारखंड का एक छोटा सा गांव करिहारी से बिलोंग करता हूं जो गिरिडीह डिस्ट्रिक्ट के अंदर आता है। My dear friends, preparation की जो स्ट्रेटजी होनी चाहिए उसके बारे में मैं यहाँ चर्चा करूंगा और मेरी क्या स्ट्रेटजी रही थी, मैं किस तरह से जॉब के साथ मैं प्रिपरेशन किया। क्योंकि मैं भी जॉब में था, मेरी भी क्लासेस होते थे, आठ से नौ घंटे की क्लासेस होते थे, तो मैं टाइम मैनेजमेंट कैसे रखा, इन मुद्दों पे चर्चा करेंगे। देखिए, प्रीलिम्स के एक दो महीने पहले टोटली आप हर चीज़ों को बंद कर दीजिए। Around two month, two month fully dedication के साथ दस से बारह घंटा आपको पढ़ाई करने की जरूरत है प्रीलिम्स से पहले। बट उसके पहले जो है ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश कीजिए कि फोर टू फाइव आवर्स आप निकाल सकें सर। जैसा मैं अपना स्ट्रेटजी बताऊं सर तो आपको, मेरी सैटरडे संडे क्लासेस होती थी तो मैं सैटरडे संडे क्लास लेने के लिए जाता था, फ्राइडे को निकलता था, मंडे को वापस आता था और बाकी टाइम जो है तीन से चार दिन जो वीक में मिलते थे उसको मैं फुली यूटिलाइज करता था पढ़ाई में। ये था मेरा प्रिपरेशन का स्ट्रेटजी। मॉर्निंग का टाइम बहुत ही प्रोडक्टिव टाइम होता है, तो मॉर्निंग का टाइम बहुत ज़्यादा यूज करें आप। तो मेरा कोशिश यही रहता था कि मॉर्निंग की टाइम में यूज कर पाऊँ। जैसे मैं मॉर्निंग वेकअप मतलब उठ जाता था, मैं साढ़े पाँच से छः बजे के बीच उठ जाता था और साढ़े छः बजे तक हार्डली मैं मॉर्निंग वॉक करके साढ़े छः बजे मैं पढ़ना बैठ जाता था। चाहे मैं कितना जल्दी उठूँ, मैं साढ़े छः बजे हार्डली मैं पढ़ना बैठ जाता था। साढ़े छः से साढ़े नौ बजे तक तीन घंटे की मेरी लगातार पढ़ाई होती थी और तीन घंटे की वो लगातार पढ़ाई बहुत ही मायने रखता था, क्योंकि वो आपको दिन भर फ्रेश रखता है। तो साढ़े नौ बजे तक मैं लगातार पढ़ाई करता था। उसके बाद breakfast and after the breakfast दस से लेकर के एक बजे तक फिर तीन घंटे की मेरी लगातार पढ़ाई होती थी। फिर एक से दो, ढाई, तीन बजे तक मैं पढ़ा पढ़ता नहीं था। उसमें लंच किया, अपना थोड़ा सा जो है सोशल मीडिया वगैरह भी देख लिया, थोड़ा सा मन किया तो गाने वाने भी सुन लिए, इस तरह से करता था। फिर तीन से लेकर के छः बजे तक वो तीन घंटे की मेरी पूरी पढ़ाई अच्छी होती थी। और फिर छः बजे मैं घूमने के लिए निकल जाता था। शाम को मैं अपने घर वालों से बात करता था छः बजे, मैं अपने फियांसे से बात करता था छः बजे के बाद। तो हर चीज़ का टाइम टाइम टेबल होता है, आपके लाइफ पार्टनर है उनको भी टाइम देना है, तो हर चीज़ का टाइम टेबल होता है। तो छः से सात मैं जो है टाइम रखा था इन चीज़ों के लिए, घर वालों के लिए टाइम रखा था। फिर सात से नौ, साढ़े नौ बजे तक मैं फिर से पढ़ाई करता था एंड साढ़े नौ बजे के बाद मैं सोशल मीडिया पूरा यूज करता था। सोशल मीडिया भी यूज करते थे, बहुत सारे करंट अफेयर्स मिल जाते थे मुझे व्हाट्सअप में, बहुत सारे जो है फेसबुक पे करंट अफेयर्स मिल जाते थे, बहुत सारे चैनल बने हैं उस पर मैं कुछ कुछ पढ़ लेता था। तो बहुत सारे चैनल का भी मैं धन्यवाद देना चाहूँगा जिससे मैं करंट अफेयर्स बहुत सारा पढ़ता था मैं चीज़ें, क्योंकि मेरी सेल्फ स्टडी रही है, सेल्फ प्रिपरेशन रहा है, तो मैं ज़्यादा ज़्यादा यूज करता था। सोशल मीडिया को आप पॉजिटिव वे में यूज करें, नेगेटिव वे में यूज नहीं करें, क्योंकि सोशल मीडिया को अगर आप नेगेटिव वे में यूज करेंगे सर तो वो बहुत ही घातक हो जाएगा। तो एक टाइम टेबल रखें, जैसे मैं साढ़े नौ बजे रात के बाद में ही टाइम टेबल रखा था ये सब चीज़ों का, और हार्डली मैं दस साढ़े दस बजे सो जाता था। तो यही मेरी डेली की रूटीन रहती थी और इसी रूटीन को मैं फॉलो करते हुए पढ़ाई करता था। तो जो भी आप जॉब के साथ तैयारी करना चाहते हैं, मैं बताना चाहूँगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा छुट्टी को बहुत ज़्यादा यूज कीजिए। हॉलीडेज, जैसे मान लीजिए आज दुर्गा पूजा की छुट्टी है, आज दीपावली की छुट्टी है, आज इसकी छुट्टी है, आज संडे है, आज सैटरडे है, तो ये जो छुट्टियाँ मिल रही है आपको उसको ज़्यादा से ज़्यादा यूटिलाइज कीजिए और कोशिश कीजिए कि उस समय जो है हम अपने आप को बंद कमरे में ही रखें, मतलब क्वारंटाइन वाला माहौल रखिए उस समय कि हम क्वारंटाइन रहें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आपकी पढ़ाई हो सके, प्रोडक्टिव निकल सकते हैं आउटपुट। एंड जब भी आप ऑफिस से आते हैं उनके बाद का टाइम ज़्यादा से ज़्यादा निकालिए, तो डेली रूटीन में जो है शामिल कर लीजिए three to four hour at least जो वर्किंग है, three to four hours at least daily का पढ़ाई हो जाए आपका, और Saturday Sunday eight to nine year nine hours या मतलब दस घंटे का पढ़ाई हो जाए आपका सैटरडे संडे। तो अगर आप इस तरह से टाइम को मैनेज कर पा रहे हैं तो ऑब्वियस से बहुत अच्छा पढ़ाई हो जाएगा आपका और बहुत अच्छी रैंक भी आएगी आपकी। कोई ज़रूरी नहीं कि जो है दिन रात पढ़ने की ज़रूरत है, बट हाँ कंटिन्यूटी, एक कंटिन्यूटी मैनर में आपकी पढ़ाई होनी चाहिए। कंटिन्यूटी बहुत बड़ा चीज़ होता है सर। अगर आप कंटिन्यूटी बनाए रख रहे हैं कोई भी चीज़ों में तो डेफिनेटली आपको सफलता मिलेगी। हो सकता है कभी किन्हीं को जल्दी मिल जाता है, किन्हीं को देर से मिलता है, और नहीं मिलेगा तो आप सीखेंगे बहुत कुछ, है ना। इसलिए पॉजिटिव ही रहेंगे आप लाइफ में, नेगेटिव कभी नहीं रहेंगे। इसलिए इन चीज़ों पे नहीं सोचना है कि सिलेक्शन होगा या सिलेक्शन नहीं होगा। जब होने का होगा सिलेक्शन तो होगा ही। आप मेरी जर्नी से ये बहुत अच्छे से सीख सकते हैं कि मेरा जो है तीन तीन बार लगातार इंटरव्यू तक पहुंचा मैं। तो आप फाइट लड़ना बंद नहीं करें, ज़्यादा से ज़्यादा लड़ना है आपको अपने आप को ऑर्गेनाइजेशंस में, जो भी ऑर्गेनाइजेशंस के लिए सोचिए। जैसे मैं कभी डीमोटिवेट होता था पढ़ाई के दौरान तो मैं सोचता था कि अगर सिलेक्शन होगा तो कितना अच्छा मेरे मम्मी पापा एंजॉय करेंगे, मेरे भाई बहन कितना एंजॉय करेंगे, आ, मेरी वाइफ कितना एंजॉय करेगी, ये सब जो उस समय फियांसी थी तो किस तरह से एंजॉय करेगी। तो मतलब कहने का है कि आपके फैमिली मेम्बर्स किस तरह से सेलिब्रेट करेंगे तो कितना अच्छा फील होगा, लोग कितना आदर के भाव से आपको देखेंगे कि चलो पढ़ा लिखा अच्छा किया। तो इस तरह से मोटिवेशंस आता था अंदर से।
जब भी आपको डीमोटिवेशन लगे कि मेरा सिलेक्शन नहीं होगा, जब भी लगे कि आप छोड़ देना चाहिए, उस समय आप सोचिए कि लाइफ में मुझे एक मौका मिला है, शायद मैं अगर पढ़ूंगा कुछ कर जाऊंगा तो हो सकता है कि मेरे आने वाला जनरेशन या मुझे देख करके जो सीख लेंगे आने वाले जनरेशन कि इन्होंने इतनी स्ट्रगल करके अचीव किया है तो मैं स्ट्रगल क्यों ना करूं। तो आपको देख करके आपके समाज पूरा चेंज हो सकते हैं सर। तो ये सब चीज़ें एक मोटिव का होना ज़रूरी है, मतलब मोटिवेशंस के लिए एक मोटिव का होना बहुत ज़रूरी है और वो मोटिव आपका अपना पर्सनल होगा, सबका अपना पर्सनल होता है मोटिव। किन्हीं को स्पार्क एनर्जी किन्हीं के बोलने से मिलती है, किन्हीं के स्पार्क एनर्जी डिमोटिवेशन कोई कर दिया तब मिलती है। तो कहने का सेंस है सबका अलग-अलग नज़रिया है, अलग-अलग तरीके हैं। प्रिपरेशन स्ट्रेटजी अपना खुद बनाइए, अपना टाइम टेबल खुद बनाइए, बट मेक श्योर उस टाइम टेबल में आप ध्यान रखें कि ज़्यादा से ज़्यादा हम यूज कर सकें, ज़्यादा से ज़्यादा हम प्रोडक्टिव आउटपुट निकाल सकें, तभी आपका जो है डेफिनेटली सिलेक्शन होगा। दूसरी चीज़ हम बात करेंगे, टेस्ट सीरीज आपको लगाना ही है, टेस्ट सीरीज को बहुत अच्छे से गंभीरता के साथ लेना है। एंड यहाँ पे, माय डियर फ्रेंड्स, चूँकि आप गैजेटेड ऑफिसर्स बनेंगे तो ऑब्वियस है कि गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके ऊपर बढ़ जाती है। आप जिस भी ऑर्गेनाइजेशंस में काम करते हैं उस ऑर्गेनाइजेशंस की रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके ऊपर बहुत ज़्यादा रहेगा। आप जो है पॉलिसी मेकिंग या डिसीजन मेकिंग में आप शामिल रहेंगे, डिसीजन मेकिंग का बॉडी रहेंगे आपको। तो यही डिफरेंस है आपके ईएससी में और पीएसयू में। डेफिनेटली पीएसयू में पैसे सैलरी ज़्यादा मिलते हैं एंड पीएसयू में आपके अलाउंसेस भी ज़्यादा मिलेंगे, बट यहाँ पे आपको पावर थोड़ा ज़्यादा मिलेगा। आपको यहाँ डिसीजन ले सकते हैं, खुद का डिसीजन ले सकते हैं। यहाँ पे आपको कितना नॉलेज है उस नॉलेज को एक्सप्रेस ज़्यादा से ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये ऑर्गेनाइजेशन यूपीएससी जैसे बड़े संस्था ऑर्गेनाइजेशन ही देती है आपको। तो यूपीएससी का टैग लगना एक अपने आप में मायने रखता है और बहुत मेहनत करेंगे तो ज़रूर यूपीएससी के गेट तक पहुँचेंगे हम सब। तो ये हमेशा सोच रखें कि ज़्यादा से ज़्यादा हम प्रोडक्टिव टाइम को यूज करें और कोशिश यही रहना चाहिए आपका कि कभी डीमोटिवेट ना रहें। और कभी आपको डीमोटिवेशन फील होता है तो आप सोचिए कि आपसे नीचे वाला है वो कैसे जी रहा है, और कभी भी आपको लगे कि नहीं I am the best, तो अपने ऊपर वाले के बारे में सोचिए कि वो इतना अच्छा कैसे कर गया, हमको और अच्छा करना चाहिए। तो एक बैलेंस लाइफ आपको बनी रहेगी, ना आप डिमोटिवेट होंगे ना ही बहुत ज़्यादा मोटिवेट होकर के सारी चीज़ों को छोड़ देंगे। तो दोनों के बीच में एक बैलेंस होना चाहिए, कंट्रोलर वे में चलना चाहिए। अगर आप कंट्रोलर वे में चल रहे हैं तो डेफिनेटली सक्सेस मिलेगा। एंड वन मैक्स योर, मैं फिर से बोलना चाहूँगा कि success and unsuccess is the part of life, your permanent is behaviour. अपने बिहेवियर को कभी नहीं खोएं, हेल्पिंग हैंड रखें। आने वाले जनरेशन्स के लिए हेल्पिंग हैंड बहुत ज़रूरी है। उन, वो किन्हीं को लग रहा होगा कि शायद सेल्फ प्रिपरेशन से मैं नहीं कर सकता, कोचिंग लेना ही बहुत ज़रूरी है, तो मेरे जर्नी से सीख सकते हैं। फ्रेंड्स, मैंने कभी भी लाइफ में कोचिंग नहीं लिया ईएससी के लिए, मैंने इंजीनियरिंग सर्विसेज के लिए कभी भी कोचिंग नहीं लिया है। मैंने एक वन टाइम सिर्फ इंटरव्यू गाइडेंस लिया था, बाकी दोनों बार मैंने इंटरव्यू गाइडेंस कोर्स नहीं लिया। तो ये मेरी जर्नी रही।
एंड आई होप आप लोग जो है मेरी जर्नी से बहुत कुछ सीखे होंगे। एंड डेफिनेटली मैं आप लोग के साथ बने रहना चाहता हूँ लाइफ में। और कभी भी किसी तरह का अगर हेल्प चाहिए मुझसे मुझसे अगर कोई हेल्प बन पाएगा तो मैं आपके साथ में हमेशा रहूँगा। मैं आपको हमेशा कोऑपरेट करने के लिए तैयार हूँ। मेरे साथ जो है अगर आपको लगे कि नहीं मैं आपके लिए कुछ कर सकता हूँ तो मेरे लिए सौभाग्य की बात होगी। Thank you, thank you so much for watching.